दोस्तों, बॉलीवुड के सबसे बड़े सुपरस्टार Akshay Kumar, Katrina kaif और Rohit Shetty के डायरेक्शन में बनने वाली फ़िल्म Sooryavanshi ने सिनेमाघरों में रिलीज होते ही धमाल मचा कर रख दिया है। जहां दोस्तों, Akshay Kumar की फ़िल्म Sooryavanshi ने बॉक्स ऑफिस पर तीन दिनों की कमाई से बॉलीवुड को हिलाकर रख दिया है और जिसके चलते बॉलीवुड के बड़े बड़े दिग्गज भी बौखला गए हैं। तो दोस्तों, बात करेंगे इसी के बारे में, तो बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। लेकिन दोस्तों, उससे पहले अगर आप Akshay Kumar को एक बेहतरीन अभिनेता मानते हो तो इस वीडियो को दिल से लाइक करें और साथ ही साथ इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। दोस्तों, बीते 5 नवंबर को रिलीज हुई फिल्म ने कोरोना महामारी के बाद भी बॉक्स ऑफिस पर धूम मचाने में कोई कसर नहीं छोड़ी है। कई पाबंदियों के बाद भी फिल्म ने लोगों का दिल जीतने के साथ साथ ताबड़तोड़ कमाई भी की है और गोवर्धन पूजा के बाद भाई दूज के खास अवसर पर भी Akshay Kumar की फ़िल्म Sooryavanshi ने जबरदस्त प्रदर्शन किया है। अब दोस्तों, अगर बात की जाए फिल्म के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की, तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि Akshay Kumar की फ़िल्म Sooryavanshi 180 करोड़ रुपए के बजट पे बनी है, लेकिन रिलीज होने से पहले ही 180 करोड़ रुपए का अपना पूरा बजट फिल्म निकाल चुकी है। अब अगर बात की जाए फिल्म के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की, कमाई की, तो अब Sooryavanshi को हिट होने के लिए, सुपर हिट होने के लिए कितनी कमाई करनी है वो भी मैं आपको बताता चलूंगा। लेकिन सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि Akshay Kumar की फ़िल्म Sooryavanshi ने अपने पहले दिन 26 करोड़ 50 लाख रुपए की शानदार ओपनिंग ली थी। उसके बाद दूसरे दिन फिल्म ने 24 करोड़ रुपए का बेहतरीन बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया और अब तीसरे दिन यानी कि आज संडे को, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि दिवाली का त्योहार था, लोग अपने अपने कामों में लगे हुए थे, लेकिन आज संडे को सभी लोग फ्री रहेंगे ज्यादातर और ज्यादातर सिनेमाघर खचाखच भरे रहेंगे। अब मॉर्निंग की जो ऑक्यूपेंसी है वो बता रही है कि Akshay Kumar की फ़िल्म Sooryavanshi अपने तीसरे दिन लगभग लगभग 30 करोड़ रुपए का कारोबार करने वाली है। तो आप कह सकते हैं फिल्म ने दो दिनों में 50 करोड़ के आंकड़े को पार किया और अगर तीसरे दिन फिल्म 30 करोड़ रुपए का कारोबार करती है तो फिल्म का तीन दिनों का 80 करोड़ रुपए का कारोबार हो जाएगा, जो कि अपने आप में काफी बढ़िया है। और इस तरह से Akshay Kumar ने भी सभी को जवाब भी दे दिया है कि Akshay Kumar की फिल्म पीछे नहीं रहने वाली है, आने वाले टाइम में और भी जबरदस्त कलेक्शन करने वाली है। अब इससे बड़े बड़े दिग्गज जो है, जैसे कि सलमान खान की अभी इसी इसी महीने पाँच पच्चीस नवंबर को फिल्म अंतिम रिलीज हो रही है। इसके अलावा बंटी और बबली भी रिलीज हो रही है सैफ अली खान की, और इसके अलावा जॉन अब्राहम की सत्यमेव जयते भी टू रिलीज हो रही है। और इनके लिए ये खुशखबरी है और इनके लिए अच्छी बात है कि Sooryavanshi की बढ़िया कमाई हो रही है, तो इनको भी आ, मतलब समझ लेना चाहिए कि जो आने वाला टाइम है, जो आने वाली फिल्में रिलीज होने वाली है, उनके लिए भी अच्छी खबर है कि वो भी अच्छा कारोबार करेगी। लेकिन Akshay Kumar की फ़िल्म Sooryavanshi ने जो लोग बोल रहे थे कि फ्लॉप हो जाएगी, उतना कारोबार नहीं करेगी, Sooryavanshi ने सबको मुंहतोड़ जवाब दे दिया है और बता दिया है Akshay Kumar ने कि Akshay Kumar किसी से कम नहीं है। लेकिन दोस्तों, आपको इसमें क्या है कहना, आपकी इसमें क्या है अपनी राय, कमेंट में जरूर बताइएगा।